हलो फ्रेंड, वालकम तो दे चैनल फार्मेसी डिशनरी, आज हम जिस वर्ड का सिंपल तरीके से मतलब देखने वाले हैं, ये कॉमन प्रॉब्लम का ट्रीटमेंट है, लेकिन इसका यूज आज के डेट में पेंडमिक सिचुएशन में जनेट होने वाले कोवीड-19 को मैनेज क करने के लिए यूज करते हैं, अगर थोड़े से पहले की केस में बात करें, थोड़ा सा पहले मतलब बस 15 साल पहले की बात करें, तो अक्सर यह हुआ करता था कि जो छोटे बच्चे हैं और वो अपने हाथों का प्रॉपर हाईजेनी कंडिशन में नहीं करते थे, खेल दे मिट्टी में हाथ टच हो गया, और कुछ भी चीज़ खाने की है, वो खाली है, मिट्टी खाली है, किलोणा खाली है, जो की है, तो उस मिट्टी में वर्म्स हुआ करते थे, कई तहला लगता आपके वर्मस है, जिसका डीटैल अगर आप जाना चाहते हैं, तो हमारे में चे इनको चिपक करके यूज कर लिए करते थे, जिससे बचों को विकास अच्छे से नहीं होता था, न्यूट्रिशन अच्छे से नहीं मिलते थे, लूज मोशन होते थे, बहुत सारी प्राब्लम्स डैरिया अगरा की होती थी, तो इसको ठीक करने के लिए जो ड्रग हम यूज यूज करते हैं, वो ankylmactic drug कहलाते हैं, ये drug अलग-अलग तरीके से काम करते हैं, ब्सक्ली इनके काम करने का ये हैं, ये अगर ये intestine है और वर्में चिपके होए हैं, तो ये intestine में ग्डोह हो रहा है, worms के बाड़ी के अंदर paralyzes कॉस कर देते हैं, just because of excessive hyperpolarization, तो ये paralyzes फो ड्र तो फिर वो आपके स्टूल के साथ बोड़ी से बहा निकल लाते हैं, क्रीमी जो निकल लाते हैं, तो यही ड्रग हमारे कलाते हैं, आपके एंथलमेंटी, इसका अच्छा एक्जामपल है आइवरमेक्टिन, अब आपको एहवन में आपके पहले मैंने क्यों बोला था, COVID के किया गया है, not for COVID-19, तो ऐसे ड्रग जो की वर्म्स को पेट में ग्रोफ हो रहे हैं, वर्म्स को डड़ कास कराके, किल कराके, उनको बड़ी से बाहर निकालते हैं, स्टूल के साथ, तो ऐसे ही ड्रग हम लोग बोलते हैं, एंथलमेंटिक ड्रग, so friends, that's all for today, thank you so much for watching this video, नमस का take care.